नमस्कार, मेरा नाम है प्रवीण और आप सभी देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। जंतर मंतर पर मुस्लिम विरोधी नारे लगाने वालों की हुई पहचान, सभी छह आरोपी गिरफ्तार। किसान संसद, महिला किसानों की ललकार, गद्दी छोड़े मोदी सरकार। देश के 40 प्रतिशत जिलों में नहीं है आरटीपीसीआर टेस्टिंग लैब। जंगल में भ्रष्टाचार, ज्यादा जोखिम, कम मजदूरी और शोषण के शिकार तेंदू पत्ता तोड़ने वाले आदिवासी। जलवायु परिवर्तन, आईपीसीसी की रिपोर्ट मानवता के लिए खतरे की घंटी। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में 24 घंटों में 28,204 नए मामले, 373 मरीजों की मौत। 8 अगस्त को जंतर मंतर पर ब्रिटिश काल के खिलाफ हुए तथाकथित विरोध के दौरान मुस्लिम समुदाय के खिलाफ हुई नारेबाजी की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। इस वीडियो में मुस्लिम समुदाय के खिलाफ बेहद आपत्तिजनक नारे लगाए जा रहे थे, जिन्हें हम बोलकर बता भी नहीं सकते। इस मामले में पहले दिल्ली police ने अज्ञात लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी, जिसके बाद देर रात को पहली गिरफ्तारी की गई और आज सुबह कुल छह आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। यह सभी आरोपी हिंदूवादी संगठनों से जुड़े हुए हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट के वकील और दिल्ली बीजेपी के पूर्व प्रवक्ता अश्विनी उपाध्याय को भी गिरफ्तार कर लिया गया। उपाध्याय के अलावा हिंदू फोर्स के अध्यक्ष दीपक सिंह हिंदू और सुदर्शन वाहिनी के विनीत क्रांति, प्रीत सिंह और विनोद शर्मा को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। सोशल मीडिया पर इस वीडियो के वायरल होने के बाद लोगों में गुस्सा तो है ही, बल्कि हैरानी भी है कि कैसे संसद से महज कुछ मीटर की दूरी पर एक प्रोग्राम में एक समुदाय को मारने और काटने की बातें की जा रही हैं। इन नारों के विरोध में जंतर मंतर पर ही नागरिकों ने 10 अगस्त को प्रदर्शन करने का ऐलान किया है। इस बीच दिल्ली दंगों के दौरान जाफराबाद पर नारे लगाने वाली रागिनी तिवारी और अन्य हिंदूवादी संगठन आज कनॉट प्लेस थाने के बाहर प्रदर्शन करने पहुंचे थे, जिसके बाद police ने उन सबको गिरफ्तार कर लिया। करीब 15 राज्यों की किसान महिलाओं ने 9 अगस्त 2021 को ऐतिहासिक बनाया। किसान संसद का नेतृत्व करते हुए इन महिला किसान नेताओं ने महात्मा गांधी द्वारा 1942 में 9 अगस्त को दिए गए अंग्रेज भारत छोड़ो का के नारे को याद करते हुए मोदी गद्दी छोड़ो, कॉरपोरेट देश छोड़ो के नारों के साथ मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित किया। देश की राजधानी दिल्ली में जंतर मंतर पर भीषण सुरक्षा के बीच चल रही किसान संसद ने तेरह दिनों तक विधिवत तरीके से तीनों कृषि बिलों पर चर्चा करते हुए इन्हें न सिर्फ देश के अन्नदाताओं के खिलाफ बल्कि देश के आम नागरिकों के खिलाफ भी विनाशकारी बताया है और इन्हें रद्द कर देने की मांग की है।
देखिए bhasha singh की यह ग्राउंड रिपोर्ट।
खून से नया इतिहास लिख देंगे, ना रहो सत्ता में इतना मग्न मस्त, तुम्हें अपने खून की कलम से हम कल में लिख देंगे।
ग्राउंड रिपोर्ट में इस समय हम NewsClick की टीम के साथ खड़े हैं जंतर मंतर पे, जहां पर किसान संसद चल रही है। पिछले तेरह दिनों से देश की राजधानी में किसान संसद कर रहे हैं। आज आखिरी दिन है। आज का दिन महिलाओं के नाम है। आज 9 अगस्त को, 9 अगस्त का दिन, जिस दिन महात्मा गांधी ने अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा दिया था, आज के दिन यहाँ से ऐलान होने वाला है कि क्या मोदी सरकार गद्दी छोड़ेगी, क्या कॉरपोरेट गद्दी छोड़ेंगे। इस पर महिला किसान लगातार बोल रहे हैं, हम उनकी तरफ रुख करेंगे। उनसे बात करने से पहले जो गंभीर चिंता का विषय है वो हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं कि इसी जगह जहां हाई सिक्योरिटी है, हाई अलर्ट है, वहां पर कुछ ही समय पहले, कुछ ही दिन पहले सरेआम देश के संविधान की धज्जियां उड़ाई गई। एक पूरा का पूरा उन्मादी समूह यहाँ पहुंचा और उसने सरेआम मुसलमानों के खिलाफ गाली गलौज की, उनको मारने की बात की, हिंसा की बात की। जबकि हम आपको दिखाते रहे हैं कि इस पूरे इलाके में जितने बड़े पैमाने पर police छावनी बनी हुई है, सबके I card check होते हैं, लेकिन गहरी दुख और चिंता की बात है कि यह उन्मादी भीड़ जब लगातार हिंसक नारे लगा रही थी, उनको रोकने का काम इस police ने नहीं किया। किसी की भी गिरफ्तारी की खबर हमारे पास नहीं है।
आज तक मोदी जी ने एक बयान नहीं दिया। अभी olympics की नई नई बात कर लें, खिलाड़ियों से बात कर रहे हैं, बधाई दे रहे हैं, तो ये बच्चे किसके हैं? उन्हीं खेतों और मजदूरों के बच्चे हैं ना जो खेती करते हैं। तो क्या किसानों ने ऐसी क्या गलती कर दी? आप आज महिलाओं की संसद देख रहे हैं, यहाँ पे महिलाएं आई हैं। कौन सी महिला है जो अपनी घर से, परिवार से, खेती से जुड़ी हुई नहीं है? उनकी खे, उनकी खेती पे इन्होंने हमले किए हैं, उनकी रसोई पे हमले किए हैं, महंगाई बढ़ाई है, बेरोज़गार कर दिया, बच्चे और बड़े सब सुसाइड कर रहे हैं और किसानों के सुसाइड तो कहीं गिनती में ही नहीं है। तो बहुत सारी ऐसे इशू हैं जिनको आज यहाँ पे बर्खास्त किया जाएगा।
शहर शहर की दिखाओ, गांव में जाके देखो, गांव में कितनी भूखमरी, कितनी बेरोजगारी हो रही है, वह किसान कितना तंग पा रहे हैं। जो एक गरीब है ना, ये शहर में हमारे साथ जो टोला पे बैठा है, बॉर्डर पे बैठा, ये आ नहीं सकते, उनकी मजबूरी है घास लाना, पशु है, बच्चे हैं, वो कह रहे हैं हमारा तूड़ी मोल आओगी, हम खेत में घास ले आवांगे, आप चले जाओ, हम गाँव में रवांगे, गांव में कोई प्रोग्राम हो हमने बुला लिया करो। बहुत सारे इकट्ठे हुए हैं गांव में, जब हम इकट्ठे करा है ना, जब मजदूर किसान सब एक है, डटे रहे हैं, बहुत सारे इकट्ठे हो जाओ हैं। जितने ये काले कानून रद्द नहीं होंगे इतने हम अड़े रवांगे और टोला पर बैठा या बॉर्डर पर बैठा, जित भी हमारा बुलावा ऊपर तक कॉल आओगी हम खड़े रवांगे।
जब तक मोदी ने थक लेगा नहीं इतना थका नहीं हम, इसने थका के पूर करांगे।
मोदी को थका दोगे आप?
जमा बजा देंगे, छोड़ा ही नहीं। इको लोग क्यों रहा है, शामी आओ, जब मर्द तो है तो शामी आओ।
Indian Council for Medical Research यानी आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़े बताते हैं कि महामारी शुरू होने के डेढ़ साल और दो बेहद जानलेवा लहरों के बाद भी अभी तक देश के 40 प्रतिशत जिलों में आरटीपीसीआर टेस्टिंग लैब मौजूद नहीं है। भारत के 742 में से 342 जिलों में कोई भी सरकारी आरटीपीसीआर लैब नहीं है। वहीं 306 जिलों में ना ही प्राइवेट ना ही सरकारी जाँच केंद्र मौजूद है। ये फासला उत्तर पूर्वी इलाकों में बेहद ज़्यादा है, जहाँ 120 जिलों में निन्यानवे जिले यानी लगभग तिरासी प्रतिशत जिलों में एक भी टेस्टिंग लैब नहीं है। महामारी की शुरुआत से ही भारत में कम टेस्टिंग का मामला लगातार उठता रहा है। मार्च 2020 में ही देश में सिर्फ पैंसठ सरकारी टेस्टिंग लैब थे और हर 10 लाख की आबादी पर सिर्फ पाँच टेस्ट किए जा रहे थे। अब जब जानलेवा दूसरी लहर के बीतने के बाद तीसरी लहर भी यह दस्तक देने वाली है, ऐसे में यह आंकड़े परेशान कर देने वाले हैं। बीड़ी पीना एक शौक हो सकता है, लेकिन बीड़ी के लिए तेंदू पत्तों को तोड़ना आदिवासियों की मजबूरी है। चंदौली जिले के नक्सल प्रभावित नौगढ़ इलाके में तेंदू पत्ते की तोड़ाई का काम एक ऐसे दलदल की तरह है जहाँ से निकलने का रास्ता दिखता ही नहीं। लाचारी और बेबसी के बीच पनपने वाले भ्रष्टाचार की ओर लाल फीताशाही ने भी आँखें फेर ली हैं। सीधे अल्फाज में कहें तो जितना दम बीड़ी पीने वालों का घुट रहा है, उतना ही बीड़ी बनाने में इस्तेमाल होने वाले तेंदू पत्तों को तोड़ने वाले श्रमिकों का भी। पीने वाला आदतन मजबूर है और तेंदू का पत्ता तोड़ने वाले हालात से मजबूर है। उत्तर प्रदेश के चंदौली, सोनभद्र, मिर्जापुर, इलाहाबाद, चित्रकूट, करवी, बांदा, हमीरपुर, महोबा, झांसी और ललितपुर जनपदों में बीड़ी बनाने के लिए तेंदू पत्तों की तोड़ाई होती है। मार्च अप्रैल महीने में तेंदू के नए पत्ते निकलते हैं, जिन्हें मई जून महीने में तोड़ा जाता है। जंगली जानवरों के बीच जिंदगी को दांव पर लगाकर आदिवासी और dalit परिवारों के निर्बल लोग सालों से तेंदू पत्ते की तोड़ाई और संग्रहण का कार्य कर रहे हैं, लेकिन इनके जीवन में आज भी कोई नया रंग और उत्सव नहीं है। इनके शोषण और उत्पीड़न की कहानी अंतहीन है। उनकी भी आवाज उठती है, लेकिन जंगलों और पहाड़ों में दफन हो जाती है। नौगढ़ इलाके में आदिवासियों के बीच काम करने वाली संस्था ग्राम्या संचालक की बिंदु सिंह कहती हैं, श्रमिक बीमा और बोनस की बात छोड़िए, चंदौली के नौगढ़, सोनभद्र और मिर्जापुर में तेंदू पत्ता तोड़ने वाले तमाम आदिवासियों की मजदूरी अभी तक नहीं मिली है। ऐसे आदिवासियों की तादाद बहुत अधिक है जो कई सालों से अपने बकाये भुगतान के लिए फंड मुंशियों के दरवाजों पर दस्तक दे रहे हैं। न्यूज़क्लिक के विजय विनीत की ग्राउंड रिपोर्ट आप हमारी वेबसाइट पर भी पढ़ सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र ने चेतावनी दी है कि ग्लोबल वार्मिंग तेज हो रही है और इसके लिए साफ तौर पर मानव जाति ही जिम्मेदार है।
Intergovernmental panel on climate change यानी आईपीसीसी ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि पृथ्वी की औसत सतह पर तापमान साल 2030 तक तकरीबन डेढ़ डिग्री सेल्सियस बढ़ जाएगा। ये बढ़ोतरी पूर्वानुमान से एक दशक पहले ही हो जाएगी। रिपोर्ट में कहा गया है कि बढ़ते तापमान से दुनिया भर में मौसम से जुड़ी भयंकर आपदाएं आएंगी। दुनिया पहले ही बर्फ की चादरों के पिघलने, समुद्र के बढ़ते स्तर और बढ़ते अम्लीकरण में अपरिवर्तनीय बदलाव झेल रही है। पैनल का नेतृत्व कर रही वैलरी मेसन डेलोमोट ने कहा कि कुछ बदलाव सौ या हजारों वर्षों तक जारी रहेंगे, उन्हें केवल उत्सर्जन में कमी से ही धीमा किया जा सकता है। रिपोर्ट में कहा गया कि वायुमंडल को गर्म करने वाली गैसों का उत्सर्जन जिस तरह से जारी है, उसकी वजह से सिर्फ दो दशकों में ही तापमान की सीमाएं टूट चुकी हैं। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 10 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 12 दिन बाद कोरोना के 30,000 से कम नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा आज 19 दिन बाद कोरोना से 400 से कम यानी 373 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी दौरान देश भर में कोरोना से पीड़ित लगभग इकतालीस हजार मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में करीब साढ़े तेरह हजार यानी तेरह हजार छह सौ अस्सी मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर लगभग तीन करोड़ उन्नीस लाख अंठानवे हजार एक सौ अंठावन हो गई है, जिनमें से अब तक करीब चार लाख अट्ठाईस हजार छह सौ बयासी लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव चार पाँच फीसदी यानी तीन करोड़ ग्यारह लाख अस्सी हजार नौ सौ अड़सठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव दो एक फीसदी यानी तीन लाख अट्ठासी हजार पाँच सौ आठ हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक लगभग इक्यावन करोड़ पैंतालीस लाख दो सौ अड़सठ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से करीब चौवन लाख इक्यानवे हजार छह सौ सैंतालीस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।